Hello friends, welcome to my YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करें। गर्भावस्था के दौरान गर्भनाल शिशु की मां के लिए जीवन रेखा होती है। यह जीवन रेखा, जिसमें आमतौर पर दो धमनियां और एक शिरा होती है, शिशु के पेट से प्लेसेंटा तक जाती है। शिशुओं को गर्भनाल के माध्यम से पोषण, रक्त और ऑक्सीजन मिलता है। गर्भावस्था या प्रसव के दौरान गर्भनाल के एक या अधिक लूप बच्चे की गर्दन के चारों ओर लिपट सकते हैं। आपका डॉक्टर इसे न्यूकल कहेगा, जिसका अर्थ है गर्दन, नाल, और ये वास्तव में काफी आम है, जो 20 से 30 परसेंट गर्भधारण में होते हैं। सभी न्यूकल कॉर्ड में से आधे बच्चे की हरकत से इतनी ढीली होती हैं कि वे प्रसव से पहले ही फिसलकर अलग हो जाती हैं। भले ही प्रसव के समय कॉर्ड अभी भी लिपटी हुई हो, लेकिन ज्यादातर बच्चों को कॉर्ड से जुड़ी कोई जटिलता नहीं होती। बच्चे पारंपरिक अर्थों में सांस नहीं लेते हैं, इसलिए न्यूकल कॉर्ड से उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा। हालांकि प्रसव के समय आपका डॉक्टर न्यूकल कॉर्ड की तलाश करेगा और बच्चे को किसी भी चोट से बचाने के लिए इस कॉर्ड को छोटा कर देगा। न्यूकल या गर्दन की कॉर्ड से कोई गंभीर परिणाम होना अविश्वसनीय रूप से दुर्लभ है। इसके अलावा गर्भनाल, जिसमें दो धमनियां और एक नस होती है, में व्हार्टन की जेली नामक श्लेष्मा से भरा संयोजी ऊतक होता है, जो कॉर्ड को बहुत अधिक संकुचित होने से रोकने में मदद करता है, भले ही इसे कई बार लपेटा जाए। न्यूकल कॉर्ड न्यूकल कॉर्ड एक आम बीमारी है, इसे रोका नहीं जा सकता है और यह निम्न कारणों से विकसित हो सकती है। बच्चे की हरकत, बच्चे बहुत ज्यादा घूमते हैं, यहाँ तक कि गर्भ में रहते हुए भी। यही हरकत न्यूकल कॉर्ड का मुख्य कारण है। अतिरिक्त एमनियोटिक द्रव एमनियोटिक द्रव वह द्रव है जो गर्भाशय में बच्चे को सहारा देने और उसे सहारा देने के लिए उसके चारों ओर होता है। अतिरिक्त एमनियोटिक द्रव भी अतिरिक्त हलचल की अनुमति दे सकता है, जिससे न्यूकल कॉर्ड बन सकता है। अतिरिक्त लंबी गर्भनाल, अधिकांश गर्भनाल की डोरियां 20 से 24 इंच लंबी होती हैं। कुछ शिशुओं की गर्भनाल असामान्य रूप से लंबी होती है, 32 इंच से भी ज्यादा लंबी। इससे एक वास्तविक गांठ, अत्यधिक घुमाव या एक ऐसी डोरी हो सकती है जो गर्दन के चारों ओर कई बार लपेटती है। जुड़वा या एक से अधिक बच्चे, ऐसा तब अधिक होता है जब गर्भ में एक से अधिक बच्चे एक साथ रहते हैं। हमारे डॉक्टर और दाइयों को न्यूकल कॉर्ड का पता लगाने और अगर ऐसा होता है तो सुरक्षित तरीके से बच्चे को जन्म देने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। प्रसव के दौरान अपने तनाव को कम करने में मदद के लिए न्यूकल कॉर्ड के संकेतों को जानें और प्रसव के दौरान क्या उम्मीद करें। न्यूकल कॉर्ड के लक्षण। आपको शायद तब तक पता नहीं चलेगा कि आपके पास न्यूकल कॉर्ड है जब तक कि कोई स्वास्थ्य सेवा प्रदाता नियमित अल्ट्रासाउंड के दौरान इसे न देख ले। हालांकि इनका पता अक्सर प्रसव के दौरान चलता है।
कुछ मामलों में मरीजों को इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। बच्चा सामान्य से कम हिलता डुलता है। आमतौर पर बच्चा हर 30 मिनट में कम से कम पाँच बार हिलता डुलता है। बच्चा कुछ देर के लिए बहुत ज़्यादा हिलता है, फिर कम हिलता है। यह नाल को खोलने का प्रयास हो सकता है। प्रसव के दौरान शिशु की हृदय गति बहुत कम हो जाती है। आपका डॉक्टर इस पर नज़र रखेगा और आपको सूचित करता रहेगा। प्रसव से पहले न्यूकल कॉर्ड को ठीक करने का कोई तरीका नहीं है। हालाँकि, आपका डॉक्टर गर्भावस्था के शेष समय में इसकी निगरानी करेगा और आपको कुछ भी अलग करने की ज़रूरत नहीं होगी। हम प्रसव के दौरान बच्चे की हृदय गति पर बारीकी से नज़र रखते हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यह आपके बच्चे पर तनाव नहीं डाल रहा है। आपके बच्चे के गले में गर्भनाल लपेटे जाने से आमतौर पर प्रसव में कोई चुनौती नहीं होती या आपके बच्चे को कोई खतरा नहीं होता। यह सीधे तौर पर सिजेरियन सेक्शन, सी सेक्शन या अन्य जन्म संबंधी जटिलताओं का कारण नहीं बनता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।